प्यारे बच्चों हम शांकिकी माद्य के अंतरगद पिछले कालखंड में शामनांतर माद्य ज्याद करने की प्रत्यक्ष विदी कल्पित माद्य विदी और पद्विचलन विदी के बारे में अध्यान किया हैं ठीक है आज हम शामनांतर माद्य के कौन कौन से गुण दोस होते हैं उसके बारे में हम संचेप में चर्चा करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं शामनांतर माद्य के गुण मेरिट्स आफ अर्थमैटिक मीन तो शामनांतर माद्य के गुण के अंतरगत हम पहला गुण देख सकते हैं जैसे की पूर्व कालखंडों में आपको बताया जा चुका है कि माद्य कैसा होना चाहिए दिरता परिभासित होनी चाहिए तो शामनांतर माद्य का पहला गुण है कि यहाँ इस पश्टा परिभासित होता है शामनांतर माद्य जो है इस पश्टा परिभासित होता है इसका दूसरा गूम होता है यहां अर्थाज सामनांतर माद्ध हैं सभी प्रेक्षाओं पर आधारीत होता है कहने कतात पर यहां है कि सामनांतर माद्ध आकड़े में जितने भी पद दिये हुए होते हैं उनका सही ढंग से जो है प्रतिनी धित्व करता है तीसरा इसकी गर्णा सरल्ता से की जा सकती है शामनांतर माद्ध की गर्णा सरल्ता पुर्वा की जा सकती है और चौथा बिंदो हम देख सकते हैं कि शामनांतर माद्ध निश्चित होता है यह जो चार बिंदू है यह चारों बिंदू जो है समांतर माद्ध के गुण को प्रदर्शित करते हैं कौन कौन से कि पहला शामनांतर माद्ध दिर्टा परिभासित हो अर्थाद इसकी परिभासा जो है इस्पस्ट होने चाहिए शामनांतर माद्ध सभी प्रेक्षाओं पर आधरित होता है अर्थाद आखड़े में जितने भी पद मुल्य हैं उनको जो है समान महत्व देता है इसकी गर्णा सरलता पुर्वक की जा सकती है और चौथा बिंदू है शामनांतर माद्ध निश्चित होता है इसका मान हम चर्चा करते हैं शामांतर माद्ध के दोस्ट के बारे में शामांतर माद्ध के दोस्ट डिमेरिट साफ अर्थमेटिक मीन शामनांतर माद्ध के कौन-कौन से दोस्ट होते हैं तो इसके दोस्ट के अंतरकत हम पहला देख सकते हैं कि यहाँ बड़े पदों को अधिक माद्ध को देता है बड़े पदों को शामनांतर माद्ध अधिक माद्ध देता है दूसरा दोसिया है कि इसे निरिक्षन मात्र से ग्याद नहीं किया जा सकता अर्धात आंकड़ों को देखने भर से हम यह ग्याद नहीं कर सकते कि दिये आंकड़े का शामनांतर माद्ध कितना होगा तीसरा दोस्त हम देखते हैं कि एक भी पद छूटने पर इसकी सुधता में कमी आ जाती है ठीक है और एक और दोस्त देख सकते हैं कि इसकी साहता से बुद्धी इमानदारी जैसे मापने योग ये गुण ठीक से नहीं नापे जा सकते नापे या मापे जा सकते तो इस प्रकार ये जो है समानतर माद्ध के चार दोस्त हुए कौन-कौन सा कि पहला सम्नानतर माध्य बड़े पदों को अधिक महत्व देता है दूसरा इसे निरिक्षण मात्व से ग्यात नहीं किया जा सकता तीसरा दोस्या है कि एक भी पद छूट जाने पर या छूटने पर इसकी सुधता में कमी आ जाती है अर्था ये जो है ठीक ठीक परिमार नहीं देता और चौथा है इसकी सायता से बुद्धी इमानदारी जैसे जो मापे जाने योग्य गुण होते हैं उसका ठीक ठीक माप नहीं किया जा सकता तो ये हो गए शाम्नानतर माध्य के गुण एवाम दोस्त चलिए संचेप में देख लेते हैं हम आगे कि शामानतर माध्य का क्या उप्योग है इसका उप्योग सामानतर की शेत्रों में होता है तो हमारा अगला विंदु है सामानतर माध्य के उप्योग शाम्नानतर माध्य का उप्योग शाम्नानतर माध्य का उप्योग हम मुख्य रुप से आर्थिक और द्योगिक एवाम वानिजिक उत्पादन के छित्र में करते हैं और इसकी सहत्य से औशत्भाग औशत्मुल्य औशत्पादन इत्यादी सम्बंदी गर्णाएं हम करते हैं ठीक है तो यह हो गया शाम्नानतर माध्य का उप्योग किनकिन छेत्र में किया जाता मुख्यूप से आर्थिक अद्योगिक एवाम वानिजिक छेत्र में ठीक है अब हमारे चर्चे करेंगे हमारा अगला माध्य का प्रकार माध्य का के बारे में तो देखते हैं हम माध्य का माध्य का अगला प्रकार होता है केंद्री प्रुति के माप केंतरगत माध्य का अगला प्रकार है माध्य का जिसको कि हम एंगलिश में मीडियन कहते हैं तो माध्य का की क्या परिभाश्य होगी जब पदों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवास्थित करते हैं या रखते हैं तब बीच के पद को या मध्य पद को माध्य का कहा जाता है माध्य का क्या होती है जब पदों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवास्थित करते हैं या व्यवास्थित रखते हैं तब पदों को आरोही या अवरोही क्रम में रखने के पस्चार जो बीच का पद होता है उसे माध्य का कहा जाता है अर्थाद माधिका चर का वहमान होता है जो स्रेणी को दो बरावर भागों में विभाजित करता है और इसे हम अर्थाद माधिका को शंकेद M.D. से प्रदर्शित करते हैं M.D. प्रदर्शित करने करण क्या है माधिका को मीडियन कहा जाते है इसलिए इसको संचेप में प्रदर्शित करने के लिए हम M.D. संकेद का उप्योग करते है अब चली हम चर्चा करते है कि माधिका की गर्णा कैसे की जाती है तो अगला बिंदू है माधिका की गर्णा माधिका की गर्णा बताने के पूरू आप लोगों को एक चीज इसपस्ट कर देना चाहूंगा कि जैसे परिभासा में आया था दो सब्द महत्पून एक आरोही क्रम और दूसरा उसी में आया था आरोही क्रम आरोही क्रम को बोलते हैं एसेंडिंग और और आरोही क्रम को बोलते हैं डिशेंडिंग और तो आरोही क्रम से ताथ पर यह है पदों को हम बढ़ते क्रम में रखते हैं पदों को परिमान के अनुसाल किसमें रखते हैं बढ़ते क्रम में रखते हैं तो उस पत को जो है उस क्रम को आरोही क्रम काहा जाता है और जब पदों को संख्या के परिवान के आधार पर उनके घरते क्रम में रखते हैं तो उसे जो है और वही क्रम कहा जाता है ठीक है इस चीज़ को ध्यान में आपको रखना है चलिए अब हम देखते हैं माधिका की गड़ना तो माधिका की गड़ना के लिए पहला बिंदू है जब स्रेणी में पदों की संख्या एन विसम हो विसम संख्या किसे कहते है इसके बारे मापको आउगत हो गए है तो जब स्रेणी में पदों की संख्या एन विसम हो तब माधिका एम डी वराबर एन धन एक बटे दोवां पद जो है माधिका होती है है एन क्या होती है जो हमारे पास स्रेणी को जो है पदों को आरोही या आरोही क्रम में व्यस्थित करने के पश्चाथ उस्रेणी में कुल कितने पद हैं उस संख्या को हम किस से प्रदशित कर रहे हैं एन से और ये एन जो है यदि संख्या में हो या विसम संख्या में हो ये पहले हमको पहचान करना है यदि विसम संख्या में है तब माधिका होती है एन धन एक बटे दोवां पद अर्था स्रेणी का एन धन एक बटे दोवां पज्जो होगा, वो होगा माधिका दूसरा जब स्रेणी में पदों की संख्या एन सम हो तब माधिका ये निकालने का सुत्र है एमडी बराबर एन बटे दोंए पतकामान धन एन बटे दो धन एकवे पतका मान का स्रम्पुन बटा दो इस सुत्र की सायता से जो है हम माधिका ग्याद करते हैं इस चीच को ध्यान में रखेंगे यहाँ पे एन बटे दो धन एक है है ना? इसको हमको इस प्रकार से नहीं लिखना है एन बटे एक धन दो वहाँ पत ऐसे लिखेंगे तो यहाँ पे इस पत के लिए जो है गलत हो जाएगा ठीक है? इस चीच का में जब पदों की संख्या एन सम हो तब विशेज ध्यान रखना है है ठीक है? नोट का लीजिए चली आगे देखते हैं हम हाँ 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 है जब हमारे पास जो आगड़े दिये गए हैं वह जो है वर्गंत्राल की रुप में प्राप्त हो तब माधिका कैसे ग्याद की जाती है उसके बारे हम चेर्चा करते हैं तो अगला बिंदू है माधिका की गर्णा के लिए जब श्रेणी या पद वर्गंत्राल की रुप में हूँ तब शमांतर श्रेणी तब माधिका एमडी बराबर होता है एल वन धान एन बटे दो रिण सी बटे इसमाल एफ गुणित आई जहां एल वन बराबर होता है माधिका वर्ग की निमन सीमा एन क्या होती है एन होती है हमारे कुल आवरित्यों का योग या इसको हम कह सकते हैं योग या अन्तिम संचय आवरित्य पद अन्तिम संचय आवरित्य पद इसको हम कैप्टालेंस से प्रदशित कर रहे हैं सी माधिका वर्ग के पूर्व की संचय आवरित्य एवाम एफ एफ होती है माधिका वर्ग की आवरित्य तथा आई बराबर होता है वर्गंत्राल अर्थाद एल टो रेंड एल वन या उसको हम कह सकते हैं उच्च सीमा रेंड नेमन सीमा ठीक है इस सुत्र को नोट कर लिजिए और हमको जो है इस सुत्र में मान रखते समय प्रतेक संकेत का इस पश्टता ज्यान होनी चाहिए ठीक है कई जगा आप देखेंगे इस सुत्र में एन बटे दो रिन सी के बदले जो है कहीं कहीं पर जो है कैपिटल एफ के रूप में भी इसको प्रदर्शित किया जाता है ठीक है तो वो हमारी उपर निर्भर करता है कि हम उसको किस संकेत से प्रदर्शित करें जिससे कि हमको किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन ना हो ठीक है तो इस प्रकार हमने अभी माधिका की गर्णा की विद्यों को देखा पहला क्या देखा कि जब पदों की संख्या विसम हो दूसरा जब पदों की संख्या सम हो और तीसरा जब हमारे पास जो स्रेणी दी गई है वो वरगंत्राल के रूप में हो तब माधिका हम सुत्र विधी से इस सुत्र के माधियम से ग्याद करते हैं ठीक है कर दो कर दो चलिए अब हम माध्री का पराधारित कुछ सवाल हल करते हैं एक उदारान लेते हैं दिये गए स्रेणी पांच, दस, तीन, साथ, दो, नाओ, छै, दो, तथा ग्यारा के लिए माध्री का की गार्णा कीजिए ठीक है? के लिए माध्री का की गार्णा करो चलिए देखते हैं हल माध्री का की गार्णा के लिए जो स्रेणी हमें पहले दिया होता है उसको पहले हम लिख लेते हैं अतरा दी गई स्रेणी 5, 10, 3, 7, 2, 9, 6, 2, 11 जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि माध्री का की गार्णा के लिए दी गई स्रेणी को सबसे पहले किसमें व्यास्थित करते हैं हम उसे आरोही या आरोही क्रम में व्यास्थित करते हैं ठीक है? तो हमारे पास ये स्रेणी दी गई है इसको हम आरोही क्रम अर्थाद बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करते हैं प्राप्त सरेनी क्या होगी आरोही क्रम में रखने पर आरोही क्रम में रखेंगे तो सबसे पहले किस परिमार के शंख्या को रखेंगे जो सबसे छोटा हो सबसे छोटा क्या है यहां पर दो तो दो उसके बाद फिर अगला पद दो फिर दो के बाद तीन तीन के बाद हम देखते हैं अगला परिमार का है पांच पांच के बाद है अगला परिमार की संख्या वाला पद है छे छे के बाद अगली संख्या हैगी आरोही क्रम में साथ साथ के बाद नौ नौ के बाद दस और दस के बाद ग्यार इस प्रकार आप देखते हैं यह जो स्रेणी है बढ़ते क्रम में है ठीक है? अब हम यहाँ ज्यात करेंगे कि इस स्रेणी में कुल पदों की संख्या कितनी है स्रेणी में कुल पदों की संख्या पुने एक बार देख लिजे हमको आरोई क्रम में रखने पर प्राप्त स्रेणी प्राप्त वा दो दो तेन पाथ छे साथ नौ दस और ग्यारा अब इस स्रेणी में कुल कितने पद हैं उसको हम गिलते हैं तो स्रेणी में कुल पदों की संख्या N बराबर एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आट, नौ कुल पदों की संख्या कितनी हैं? नौ और नौ कैसी संख्या है? वी सम है ठीक है अता माद्धी का बराबर एन धन एक बटे दो माद्धी का होगी यहाँ पे हम एन के जगा कितना रखेंगे नौ त्यों जाएगा नौ धन एक बटे दो माद्धी का क्या होगी पांच वापत अब हमको देखना है कि पांच वापत क्या है तो किस त्रेणी से लेंगे हम जिस्त इस पांच वापत को हम उस त्रेणी से लेंगे जो हमें आरोही क्रम में व्यास्थित करने के पस्चात मिला है मतलब इस त्रेणी से लेंगे प्रारम से नहीं लेना है आपको आरोही आरोही क्रम में रखने के पस्चात जो स्रेणी प्राप्त होती है वहां से आपको लेना है ठीक है तो पांच वापत क्या है एक दो तीन चार पांच पांच वापत क एक बार पुना देख लीजिए कि जोब हमें स्रेणी दी जाती है उस स्रेणी को सबसे पहले हम आरोहिया और ही करम में रखते हैं यहां पर दीगे इस स्रेणी को हमने आरो यहाँ मतलब उसके परिमाण का नुशाय बढ़ते क्रण में रखा ठीग है आरो यही क्रम में रखने के पश्कार हम देखते है कि उस्रेणी में कुल पदों की शंख्या कितनी है यहाँ पे कुल पदों की शंख्या है नौ जो कि विसम है और विसम के लिए माधी का का सुत्र होता है एं दन एक बटे दोमाःब्द एं कमान हमें प्रार्प्त को और आन Tabii यहाँ पर प्रतिस्थापित किया यहां पर खोर 9धन एक बटे दोमाःillesब्द रखाद 9 धन एंदेस 10 बटे-दो फाषाद पाचवा पद थीक है अब पाचवा पद तो इस पद को हमको कहा से देखना है उस त्रही से देखना है जो पदों को जो है आरोही क्रम में व्यश्थित करने के पस्चाथ प्राप्त वह यह है यहां पर हमारा पाचवा पद है एक, दो, तीन, चार, पाँच अर्थाथ अभिष्टपत कौन से है? छे और ये हमारी माध्धिका होगी ठीक है? तो ये हमने देखा जब पदों की संख्या एन जो है तो भी सम है चलिए एक सवाल हल करते हैं जब पदों की संख्या सम हो तो हम माध्धिका की गर्णा कैसे करेंगे? ठीक है? नोट कर लिए चलिए देखते हैं हम दूसरा हुदा रहे हैं चर्प तीस पांच इक्कीस ब्यालीस तेरा दस सत्ताइस तैंतीस सत्रा और आठ की माध्धिका ग्याद कीजिए यह हमारे पास प्रश्ण है कि दिये गए चर्प पांच इक्कीस ब्यालीस तेरा दस सत्ताइस तैंतीस सत्ताइस आठ को आरोही क्रम में रखने पर प्राप्त स्रेणी यह हमें मिलेगी आरोही क्रम में रखने है तो सबसे छोटा पद है यहाँ पे पांच फिर है आठ आठ के बाद अगला बड़ा पद है दस दस के बाद अगला बड़ा पद है हम देखते हैं तेरा है तेरा के बाद अगला बड़ा पद है अगला बड़ा पद है यहाँ पर 21, 21 के बाद अगला बड़ा पद है 27, 27 के बाद अगला बड़ा पद हमें प्राप्थ होगा 30, 30 के पस्चात 33, और अंध में हमें प्राप्थ होगा 40. तो इस प्रकार हमने दी गई स्रेणी को जो है आरोहिक्रम में व्यवस्थित कर लिया, अब हम क्या करेंगे, इस स्रेणी में कुल कितने पद हैं, उसे गिलेंगे, अर्थाद कुल पदों की शंख्या को ग्याद करेंगे, श्रेणी में कुल पदों की संख्या, या फिर एक शीज आपके कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम ये चीज देख सकते हैं, कि हमारे स्रेणी में कोई संख्या शूर तो नहीं है, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, प्रारम में जो स्रेणी दी गई है, उनकी कुल संख्या को गिल लें, ठीक है, और आरोही क्रम में रखने के पश्चाद, जो स्रेणी है, उनकी कुल संख्या को गिल लें, दोनों में चार पाथ छे साथ आठ नौ दस इस प्रस्ट हो गया हाना अर्थात कोई भी जो है पद जो है छूटा नहीं तो यहां पर स्रेणी में पुल पदों की संख्या एन बराबर दस जो की कैसी संख्या है सम संख्या है कैसी संख्या है सम है अता माद्धी का MD बराबर सुत्र से एन बटे दोवें पद का मान धन एन बटे दो धन एकवें पद का मान का शम्पून बटा दो ठीक है एन बटे दो एन के जगा हम रखेंगे दस दस बटे दोवें पद का मान दस बटे दो धन एकवें पद का मान का शम्पून बटा दो यहाँ पर लिखते समया में विसेश साधानी रखना है दस दन एक ऐसे नहीं लिखना है ठीक है दस दन दोवें पद का मान अर्थाथ पांचवां पद धन दस धन दो अर्थाथ पांचवां धन एक छटवां पद यह छटवां पद का मान का शम्पून बटा दो ठीक है अब हम देखते हैं स्रेणी में पांचवां पद कौन सा है तो पांचवां पद एक दो तीन चार पांच सत्रह धन छटवां पद क्या है मारे पास 21 बटे दो अर्थाथ आगे हम देख सकते हैं माद्धिका एमडी बलाबर 17 धन 21 शात और एक आठ और एक धन दो तीन 38 बटे दो अर्थाथ 38 को दो से भाग देंगे तो हमें प्राप्थ होगा 19 और यह हमारा अभिष्ट उत्तर होगा ठीक है तो इस प्रकार हम जो है जब दी गई श्रेणी में पदों की संख्या सम हो तो माधिका कैसे ग्याद करते हैं इसको इस उधारन के माध्यम समने देखा ठीक है अगले कालखन में हम जो है सुत्र पराधारित अर्थात जब हमारे पास जो स्रेणी हैं उनकी संगत आवित्यां दी गई हो एवं वो वरगंत्राल के रूप में हो तो उनकी जो है माधिका कैसे ग्याद की जाती है इसके बारे में अध्यान करेंगे चर्चा करेंगे ठीक है ठीक है ठेंक्यू